Hello everyone, ITI Bharat skill YouTube channel दोस्तों आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों ITI फ़र्स्ट ईयर वाले और सेकेंड ईयर वालों के एग्ज़ाम जुलाई में स्टार्ट होने वाले हैं, तो उन्हीं को लेकर हमारी जो प्रैक्टिस क्लासेस हैं सभी सिलेबस की स्टार्ट होने वाली हैं। तो आज से हमारी जो क्लास रहेगी employability स्किल फ़र्स्ट ईयर वालों के लिए, सभी ट्रेड के लिए कॉमन रहता है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल। और जो हमारा टॉपिक जो रहने वाला है दोस्तों वो हमारा होगा यहाँ पर इंट्रोडक्शन टू employability स्किल। इससे संबंधित जितने भी क्वेश्चंस हैं सारे के सारे इस वीडियो के माध्यम हम डिस्कस करेंगे और वीडियो को बिल्कुल एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ITI जो होता है सीबीटी एग्ज़ाम में क्वेश्चन यहीं से आते हैं, ठीक है। बाकी आपके पास अगर बुक है तो आप उसको अच्छे से पढ़िएगा और इसके द्वारा आप अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा एम्प्लॉयबिलिटी जो स्किल जो वर्ड है इसके बारे में थोड़ा इंट्रोड्यूस करना चाहता हूँ। तो जैसे कि दोस्तों जो हमारा एम्प्लॉय जो बना हुआ है E M P L O Y, ठीक है, जो एम्प्लॉय जो हमारा बना हुआ है इसका जो अर्थ होता है कोई नौकरी या तनख्वाह के बदले काम करना, आप नोट कर सकते हैं एम्प्लॉय का मतलब। फिर आता है हमारा ability, A B I L I T Y, ये एबिलिटी होता है। इसका अर्थ दोस्तों होता है किसी कार्य को अच्छी तरह से करने की समझ और कौशल, ये इसका अर्थ होता है, ठीक है। इसके बाद हमारा थर्ड जो होता है स्किल, ठीक है, स्किल, इसका जो अर्थ दोस्तों हमारा होता है ना केवल किसी कार्य को करने की समझ बल्कि उसे करके दिखाने का हुनर भी, ये हमारा क्या होता है स्किल कहलाता है। इन तीनों के वर्ड्स जो हमारा दोस्तों बना हुआ है employability स्किल बना हुआ है, ठीक है। आप समझ चुके हैं, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं चाहे तो। अगर आपको एक थोड़ा सा उदाहरण बता दें तो जैसे कि आप उदाहरण के तौर पर फाइनेंशियल स्किल सीखने से क्या होता है, आपको अपनी ज़रूरतों के लिए भी अपने पैसे का प्रबंधन करने में मदद मिलती है, ठीक है। इसको आप थोड़ा सा अपना याद रखना, मैंने आपको employability स्किल का अर्थ बता दिया, इसको नोट कर लेना, ठीक है। तो क्वेश्चन को दोस्तों हम सीधा स्टार्ट करते हैं और सभी लोग आंसर देते जाएंगे जिनका भी जुलाई में एग्ज़ाम है और काफ़ी बच्चों का फ़र्स्ट ईयर सेकंड सभी का एग्ज़ाम रहता है, ठीक है। तो पहला दोस्तों आपके क्वेश्चन आ चुका है, स्क्रीन पर देख सकते हैं। पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा विकल्प रोजगार कौशल नहीं है, रोजगार कौशल नहीं है इसके बारे में पूछा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन से देख सकते हैं, अच्छा धावक, अच्छा संचार कौशल और हमारा जो दिया गया है अगला क्वेश्चन ऑप्शन अच्छा संचार कौशल, तो यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा हिंदी में थोड़ा सा डबल है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर गुड इंटरव्यू स्किल और गुड कम्युनिकेशन स्किल, थोड़ा सा हिंदी में डाउटफुल है, लेकिन इंग्लिश से आप समझ जाइए। इंटरव्यू दिया गया, एक में कम्युनिकेशन स्किल है, और हमारा फोर्थ दिया गया है क्विक लर्निंग यानी त्वरित शिक्षा। तो सभी साथी बताएंगे, जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम सभी का है, किसी एक का नहीं है। तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी करने लगे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर करके आएगा हमारा option number A is right answer हो जाएगा, यानी कि गुड रनर यानी अच्छा जो धावक है ये क्या नहीं है, एक employability स्किल यानी रोज़गार कौशल का हिस्सा नहीं है। बाकी जैसे कि इंटरव्यू हुआ, गुड इंटरव्यू स्किल है, तो ये एक employability स्किल का भाग है। इसके बाद हमारा जो थर्ड दिया गया है गुड कम्युनिकेशन स्किल, ये भी एक क्या है, एम्प्लॉयबिलिटी का भाग है। और इसके बाद हमारा फोर्थ वाला दिया गया है क्विक लर्निंग है, त्वरित शिक्षा। ये सभी के सभी तीन जो ऑप्शन थी दिए गए ये क्या है, employability स्किल के भाग हैं। जबकि अच्छा धावक ये एक क्या है, employability स्किल का भाग नहीं है। अच्छे से आप समझ चुके हो इस क्वेश्चन को, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा। क्वेश्चन में यहाँ पर दिया गया है एक, यहाँ पर देखिए, एक कर्मचारी वह होता है जो फिल इन the blanks की पूर्ति करना होता है। क्या होता है इसके बारे में बताना है कि ऑप्शन ए दिया गया है हमारा, पढ़ने के लिए स्कूल जाता है, काम नहीं करता है। ऑप्शन सी हमारा दिया गया तनख्वाह के लिए काम करता है। ऑप्शन डी हमारा दिया गया खेलने जाता है। इसका तो सभी आंसर कमेंट कर सकते हैं, इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो जितने साथी हमारा वीडियो देख सभी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर, और ये तो सभी को याद भी होना चाहिए। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी करने लगे हैं। तो जो भी साथी राइट आंसर कमेंट कर रहे हैं हमारा option number C is right answer हो जाएगा। क्या होगा, सी इज़ करेक्ट आंसर, यानी कहने कि वर्क फॉर ए सैलरी, यानी तनख्वाह के लिए काम करता है। एक जो कर्मचारी होता है वो किसके लिए काम करता है, आप कहीं काम करने जाते हो तो किसके लिए काम करते हैं, एक तनख्वाह के लिए। आपको महीने के बाद आपको कुछ सैलरी यानी तनख्वाह मिलेगी, यानी option number C is right answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को हमेशा अच्छे से पढ़िएगा, जब भी एग्जाम हो, सीबीटी एग्जाम में बिल्कुल क्वेश्चन अच्छे से पढ़ के जाना, ठीक है। और क्वेश्चन सारे के सारे जितने मैं आपको करवा रहा हूँ यहीं से क्वेश्चन आएंगे, अलग से कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन में दिया गया अच्छे करियर विकास के लिए कौन से दो कौशल आवश्यक हैं, यानी कि जो आपका अच्छा करियर और विकास करना है तो उसके लिए कोई दो कौशल जो आवश्यक हैं वो कौन से हैं। ऑप्शन ए दिया गया सिंगिंग यानी गायन, ऑप्शन बी डांसिंग यानी नृत्य, ऑप्शन सी हमारा दिया गया बागवानी, ऑप्शन डी हमारा दिया गया यहाँ पर देख सकते हैं Technical skill and employability skill यानी तकनीकी कौशल और रोजगार कौशल। तो बताएं इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं सभी कमेंट करते चलें इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए। तो काफ़ी साथी इसका राइट आंसर कमेंट कर रहे हैं। तो जो भी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट कर रहे हैं option number D is right answer हो जाएगा। डी क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि तकनीकी कौशल और रोजगार कौशल यानी टेक्निकल स्किल और employability स्किल, ये क्या है दोस्तों, अच्छे करियर विकास के लिए दो कौशल आवश्यक है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से समझिएगा। क्वेश्चन में दिया गया है यहाँ पर, गोपी हमेशा सीखने और अपने काम में सुधार करने के लिए तैयार रहता है, तो उसके पास क्या है। Gopi is always willing to learn and improve in his work, तो ही हैज़, तो दी गए लव यानी प्यार या फिर प्रमाण पत्र यानी सर्टिफिकेट्स, ऑप्शन सी हमारा दिया ग्रोथ माइंडसेट यानी विकास मानसिकता, ऑप्शन डी हमारा मार्क कार्ड। तो इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा? तो सभी से साथी कमेंट करेंगे। आपने इस टॉपिक को अगर अच्छे से पढ़ा है, आपके पास बुक है, अगर नहीं पढ़ा है तो जो भी हम आपको क्वेश्चन करवा रहे हैं उनको अच्छे से याद करते चलिए। ठीक है, तो जल्दी से बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं हमारा option number C is right answer हो जाएगा, यानी क्या होगा, विकास मानसिकता इसका राइट आंसर हो जाए। यानी गोपी हमेशा सीखने और अपने काम में सुधार करने के लिए तैयार रहता है, उस, तो उसके पास क्या है, विकास मानसिकता यानी क्या ग्रोथ माइंडसेट उसके पास है। ठीक है, option number C is right answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपका स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन में दिया गया है कि रोजगार कौशल का अर्थ क्या है, यानी the meaning of employability skill are, यानी जो employability स्किल है उसका मीनिंग पूछा गया, अर्थ पूछा गया क्या होगा। ऑप्शन फर्स्ट हमारा दिया गया, देखिए नौकरी पाने के लिए कौशल, ऑप्शन आपका बी यहाँ पर दिया गया है कौशल एक अच्छा कर्मचारी बनाने के लिए, ऑप्शन सी हमारा दिया गया है अच्छे संसार जो संचार होता है के लिए कौशल, ऑप्शन डी हमारा दिया गया है उपरोक्त सभी। तो बताएं इसमें सर राइट आंसर कौन सा होगा। और सभी साथी वीडियो को ज़रूर शेयर करना, अपने बच्चों के जितने भी आपके स्टूडेंट हैं उनको ज़रूर शेयर करना। ठीक है, तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट करना स्टार्ट कर दिए हैं, तो जल्दी से कमेंट करें। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number B is right answer हो जाएगा। क्या होगा, बी इज़ राइट आंसर, यानी कि कौशल एक अच्छा कर्मचारी बनाने के लिए। ठीक है, रोजगार जो कौशल होता है इसका अर्थ होता है मतलब क्या, कौशल एक अच्छा कर्मचारी बनाने के लिए। ठीक है, option number B is right answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा।
क्वेश्चन में दिया गया when we learn something online it is called, मतलब कहने का मतलब जब हम ऑनलाइन को सीखते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं। मान लिया आपने कुछ ऑनलाइन सीखा है तो उसको हम क्या बोलेंगे उसके बारे में। तो ऑप्शन दिया गया अनलर्निंग यानी टीचिंग या ई लर्निंग या मार्केटिंग। तो कमेंट करेंगे, ये तो सभी आसानी से कमेंट करके बता सकते हैं इसका राइट आंसर क्या होगा। जितने भी साथी हैं सभी कमेंट करेंगे, अगर आपने कुछ भी ऑनलाइन सीखा है तो उसको आप क्या कहेंगे। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer हो जाए, यानी कि ई लर्निंग बोलते हैं। अगर आपने किसी भी चीज़ को ऑनलाइन अगर सीखा है, ठीक है, कोई भी सर्टिफिकेट का, कोई कंप्यूटर का डिप्लोमा है, कुछ भी सीखा, उसको बोलते हैं ई लर्निंग। कोई भी चीज़ सीखते हैं ऑनलाइन के ज़रिए तो उसको हम बोलते हैं ई लर्निंग बोलते हैं, ठीक है। Option number C is right answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को समझिएगा। क्वेश्चन में दिया गया है ऑनलाइन सीखने के लाभ हैं, यानी the benefits of learns learning online are. तो जो ऑनलाइन सीखते हैं उसके लाभ क्या हैं। ऑप्शन ए दिया गया है हमारा, हम कभी भी और कहीं से भी सीख सकते हैं, ठीक है, ऑप्शन ए हो गया। तो आप बताना। ऑप्शन बी हमारा दिया गया हमारे सहपाठियों के दोस्त बने। ऑप्शन सी हमारा जल्दी घर जाओ। ऑप्शन डी हमारा पुस्तकालय देखें। तो देखिए यहाँ पर पुस्तकालय देखें ये भी नहीं होगा, जल्दी घर जाओ ये भी नहीं होगा, हमारे सहपाठियों के दोस्त बने ये भी गलत होगा। ऑनलाइन सीखने के जो बेनिफिट्स क्या होते हैं ये पूछा गया, ठीक है। तो जो हमारा फर्स्ट जो ऑप्शन दिया गया है, हम कहीं भी और, और कहीं से भी सीख सकते हैं। मान लें ऑनलाइन सीखने का दोस्तों बहुत सिंपल तरीका हो चुका है। अगर आप पहले क्या होता था कि हम किसी भी चीज़ को सीखने के लिए, पढ़ने के लिए ऑफलाइन कोचिंग करते थे, वहाँ जाते थे, समय सबको देना पड़ता था। आजकल क्या ऑनलाइन ऐसा होगा कि आप घर बैठे वो सारे कोर्सेज को अच्छे से घर पे कर सकते हैं। तो ये हो सकता है कहीं पर भी आप शुरू कर सकते हैं, जहाँ आप बैठे हो उस कोर्स को पढ़ सकते हैं। तो ये ऑनलाइन के सीखने के तरीके होते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा। क्वेश्चन में दिया गया इनमें से कौन सा रोजगार कौशल पोर्टल है। जो रोजगार कौशल पोर्टल है उसके बारे में ऑप्शन ए है फेसबुक, भारत स्किल, नेटफ्लिक्स, हॉटस्टार। तो देखिए इसमें से सीखने वाला पोर्टल कौन सा, देखिए ऑप्शन डी भी नहीं होगा, हॉटस्टार नहीं है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का पोर्टल, नेटफ्लिक्स ये भी नहीं है, फेसबुक ये भी नहीं, तो आपके पास ऑप्शन बचा है बी।
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा भारत स्किल, जो ऐसा पोर्टल है जहां पर आप employability स्किल को सीख सकते हैं, ठीक है, रोजगार कौशल का पोर्टल है। और आपने देखा हो भारत स्किल से आप अपनी ट्रेड से संबंधित employability स्किल की पीडीएफ, वर्कशॉप कैलकुलेशन, सारी की सारी पीडीएफ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पर प्रोवाइड करा दी जाती है। आप वहाँ जाकर अच्छे से पढ़ सकते हैं, ठीक है, उनको उसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा। क्वेश्चन में दिया गया है कि राम एक कंपनी में फिटर का काम करता है, फिटर काम करता है। वह अपने खाली समय में अपने व्यवसाय कौशल और रोजगार कौशल में उन्नति करना चाहता है, तो वह क्या करे, क्या करना चाहिए उसको। तो ऑप्शन ए दिया खेल खेले या प्ले स्पोर्ट, ऑप्शन बी हमारा दिया समाचार देखे, ऑप्शन सी हमारा दिया गया है पाठ्यक्रम खोजे ऑनलाइन या ऑफलाइन, ऑप्शन डी हमारा है नौकरी छोड़े। तो इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा? तो सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए, सभी साथी बताएंगे। अगर राम एक कंपनी में फिटर का काम करता हुआ अपने खाली समय में अपने व्यापार कौशल और रोजगार कौशल को उन्नति करना चाहता तो वो क्या करें, सभी साथी बताएंगे इसका राइट आंसर। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कमेंट करेंगे option number C is right answer हो जाएगा, यानी कि अगर पाठ्यक्रम खोजें ऑनलाइन या ऑफलाइन, ठीक है, option number C is right answer हो जाएगा। वीडियो को ज़रूर शेयर करना है जिससे कि अन्य छात्रों को भी काफ़ी हेल्पफुल हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जीना ई लर्निंग कोर्स के लिए नामांकन करना चाहती है, उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है? ऑनलाइन क्या कहते हैं नामांकन करना, सबसे ज़रूरी चीज़ के बारे में पूछा गया है, ठीक है। ऑप्शन ए किताबें, ऑप्शन बी हमारा पेपर और पेन, ऑप्शन सी हमारा दिया गया है मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर, ऑप्शन डी हमारा नए कपड़े। तो इसमें से सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर कौन सा होगा। जितने भी साथी वीडियो देख रहे सभी कमेंट करते हैं, जिस कमेंट करने से आपको काफ़ी बेनिफिट है। अगर जो भी चीज़ गलत होगी ना वो आपकी यहीं गलत हो जाएगी, एग्जाम में गलत नहीं होगी, ठीक है। तो जो भी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं option number C is right answer हो जाएगा, यानी क्या हमारा मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। तो क्वेश्चन में दिया गया आज के समय में कई नौकरियों में फिल इन द ब्लैंक्स की पूर्ति करना कौशल एक बुनियादी कौशल आवश्यकता बन गई है। तो ऑप्शन ए दिया गया अभिनय की, डिजिटल या पेंटिंग या नृत्य। बताएं इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा, कौन सी बुनियादी कौशल आवश्यकता बन गई है। सभी साथी कमेंट करेंगे और सभी को याद होना चाहिए, ठीक है। देखिए अभिनय तो होगा नहीं, नृत्य होगा नहीं, पेंटिंग होगा नहीं, जो आजकल जो कौशल बन चुका है वो है डिजिटल, यानी option number B is right answer, यानी डिजिटल इसका राइट आंसर हो जाएगा। अच्छे से याद करना। चलो चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा। क्वेश्चन में दिया गया है कि फिल इन द ब्लैंक्स, नौकरियाँ प्रदूषण को कम करने और पर्यावरण ग्रह को सुरक्षित करने में मदद करती हैं। सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, हरा ग्रीन या बड़ाई। तो इसमें से कौन सा राइट आंसर है? जो नौकरियाँ हैं प्रदूषण को कम करने या पर्यावरण ग्रहण ग्रह, सॉरी, ग्रह को संरक्षित करने में मदद करती है, तो क्या होगा ऑप्शन नंबर? जितने भी साथी हैं इसका भी राइट आंसर सभी को याद होना चाहिए और सभी कमेंट करेंगे, ठीक है। तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं, तो option number C is right answer हो जाएगा, यानी कि ग्रीन इसका राइट आंसर है। यहाँ पे क्या जाएगा, हरा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को समझिएगा। क्वेश्चन में दिया गया है कि ग्रीन जॉब्स महत्वपूर्ण है क्यों? जो ग्रीन जॉब है यानी green job are improve important because क्यों है? तो ऑप्शन ए दिया गया वे पर्यावरण की रक्षा में मदद करते हैं, वे अधिक प्रदूषण करते हैं, यह करना आसान है, यह शहर के कर्मचारियों के लिए है। तो बताएं इसमें से राइट आंसर कौन सा होगा? सभी साथी कमेंट करेंगे, जितने भी साथी वीडियो देख रहे हैं और जिनका एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है, यानी जुलाई में एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएंगे, तो काफ़ी बच्चे इसका राइट आंसर कमेंट भी कर रहे हैं। तो उसका जो राइट आंसर हमारा क्या होगा, option number A is right answer. क्या होगा? वे पर्यावरण की सुरक्षा में मदद करते हैं, ठीक है, option number A is correct answer हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िएगा। क्वेश्चन में दिया गया है गीता ने अभी-अभी अपनी शिक्षा पूरी की है, वह अपने फिल इन द ब्लैंक्स कौशल में सुधार के लिए एक बुनियादी अंग्रेजी पाठ्यक्रम में शामिल हुई है। नृत्य में, लड़ाई, संचार या कोई नहीं। तो इसको हम क्या बोलेंगे, किस में शामिल है? सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर। क्या कह रहा है, गीता ने अभी अभी अपनी शिक्षा पूरी की है, वह अपने फिल इन द ब्लैंक्स के कौशल में सुधार करने के लिए बुनियादी अंग्रेजी पाठ्यक्रम में शामिल हुई। तो किसमें, एक इसका जो राइट आंसर वो संचार होगा। क्या होगा, अंग्रेजी शामिल है ना, कम्युनिकेशन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है आपके इस टॉपिक का, तो सभी साथी बताएंगे। राम अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने की योजना बना रहा है, आप कौन सा विकल्प सुझाएंगे? ऑनलाइन खुदरा, ऑडियो कैसेट की दुकान या फिल्म वीडियो रिटेल या फिर जेरोक्स की दुकान। तो इसमें से कौन सा राइट आंसर होगा?
सभी साथी कमेंट करेंगे इसका राइट आंसर क्या होगा। राम अपना खुद का व्यवसाय शुरू करने की योजना बना रहा है तो कौन सा विकल्प सुझाएंगे? तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑनलाइन रिटेल, इसका करेक्ट यानी ऑनलाइन खुदरा इसका राइट आंसर यानी option number A is right answer हो जाएगा। तो दोस्तों जो आज हमारा जो टॉपिक था इंट्रोडक्शन टू employability स्किल, तो ये कंप्लीट हो चुका है। इसको जितनी आप अभी प्रैक्टिस कर सकते हैं आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा। आपका एक भी जितने भी आपको सीरीज़ कराएंगे ना इस टॉपिक बाय टॉपिक अच्छे से याद कर लेना, क्योंकि एग्ज़ाम में 101% यहीं से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो को ज़रूर शेयर करना, वीडियो चलिए वीडियो को लाइक करना। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।